नमस्कार दोस्तों आज हम लोग आपके लिए लेके आ गए है और एक नए प्रोड़क्ट का अन्बोक्सिंग आज का हमारा जो नए प्रोड़क्ट है यह है और इको कंपनी के तरप से आने वाला 245 इंच हर्डिस ड्रैव एन क्लोजर यह प्रोड़क्ट क्या करेगा यह आप की लेप्टोप की इंटरनल हर्डिस जो होती है उसको आपको एक्सरनल हर्डिस के जैसे यूज़ करने देंगा यह प्रोड़क्ट आपको किस तरह काम में आने वाला है वो सब हम आगे इस वीडियो में जानेंगे तो इसलिए हमारे वीडियो में बने रहे तो आप देख सक यहाँ पीछे भी कुछ स्पेसिफिकेशन यहाँ पर दी यहां पर दीë हुए हूँ थोड़ा चैनीज में थोड़ा इंग्लिश इसको भी आप पॉस करके पर सकते हैं इसमें प्रैसिंग दी गई हूँ है वह थोड़ी ज्याद है इसकी एक्ट्ट्रेस में आपको आगे बताने वाला हूँ यहां पे साइड में आपको थोड़ी स्पेशिफिकेशन जो है वाइलेट की गई हुई है जिसको आप पोस्ट करके पर सकते हैं तो हम इसको आगे खुल के देख लेते हैं इसको कि इसमें अंदर हमको क्या क्या देखने को मिलता है आप चाहे तो इसे फोस्ट करके पर सकते हैं यह कुछ रबर की पैडिंग है यह हमारा USB 3 केबल है और यह है हमारा एक्चुल प्रोड़क्ट इसको हम प्लास्टिक में से निकाल देते हैं और देख लेते कैसा है यहां पर हमको और इको की ब्रांडिंग मिलती है आप देख सकते हो यह काफी लाइट वेट है यहां पर कुछ टेक्स्टर वाली दिजाइन आपको देखने को मिलती है इस तरह से कुछ यह प्रोड़क्ट पीछे से खुलता है यहां पर हमारा केबल लगेगा जो मैंने थोड़े दिर पहले आपको दिखाया था तो हम देख लेते हमारे पास यहां पर एक लैप्टॉक के हर्डिस है तो इस पॉर्ट में हमारी हर्डिस का यह यह वाला जो पॉर्ट है वह फिट हो जाएगा वो कैसे करना है मैं आपको बता दाओ कुछ नहीं सिंपल मीकनिमें इस हर्डिस को हमको लेना है ऐसे स्लाइड कर देने के बाद यहां से अलका पिछे से हमको दबाना है और यह आगे खिसक के अपने दोनों पोर्ट अपने आप connect हो जाएगे और इस cover को लेके हमको उपर से बंद कर देना है जैसा कि आप देख सकते हो यह cover हमारा fit हो गया है और यह हमारी hard disk यूज़ करने के लिए तियार है आगे हम देख लेते हैं इसको computer में कैसे connect करें जैसा कि आप देख सकते हो हमने यहां पे cable लगा दिया है hard disk में और यह वाला हमारा USB 3 वाला जो port है उसको हम अपने laptop में डाल देंगे यहां पर हम connect कर लेते हैं कर लिया इस hard disk को यहां पर हमको light दिखाए देंगी जैसा कि आप देख सकते हो हमने इसको connect कर लिया है यहां पर right side में notification भी आ गया इसको हम खोलके देख लेते हैं अपने my computer में जाके कि hard disk लगी की नहीं लगी जैसे मैंने अपना my computer खोला तो आप देख सकते हो हमारी जो पुरानी hard disk में जितने भी drive थी वह यहां पर आ गई है यह हमारा product successfully काम कर रहा है एक बार और हम इसको चेक कर लेते हैं आडिस को यहां से निकालके कि यह product हमारा काम करता है कि नहीं तो जैसा कि आप देख सकते हो हमने दुबारा connect कर लिया है दुबारा connect करने के बाद automatic यहां पर सभी drive आ जाएगी और यह सभी drive automatic आ गई है तो यह product काफी अच्छा product है काफी सस्ते में मिलता है आप अपनी laptop के hard disk को external hard disk के जैसे use कर सकते है इस link मैंने description box में डाल दी है वहां से आप buy कर सकते है यह video यहां तक देखने के लिए आपका धन्यवाद मिल देहे अगले वीडियो में